सबसे बड़ी खबर हम आपको बता दें कि लगता है कि खुद बीजेपी के अंदर जो है, उत्तर प्रदेश के अंदर जो है कला मचना शुरू हो गया है। साफ तरीके से देखा यह जा रहा था कि जब पिछली बार चुनाव हुआ था तो मुख्यमंत्री के चेहरे के लिए जो है पांच नाम सामने आए थे और उस समय जो है केशव प्रसाद मौर्य का बड़ा चेहरा देखा जा रहा था। अब कुछ ही दिनों के बाद फिर से चुनाव है। केशव प्रसाद मौर्य जो है साफ तौर पे तो कहते नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन उनके बयान से ये पता चल रहा है कि अंदरूनी कला जरूर चल रही है। दरअसल उनका बयान ये कह रहा है कि जब भी चुनाव होगा, चुनाव के बाद नतीजे जो आएंगे उसमें जो है शीर्ष नेतृत्व जो है वो पूरा फैसला सुनाएगा कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री या फिर विधायक जो है पूरा फैसला सुनाएंगे। हमारे साथ इस मुद्दे पे बातचीत करने के लिए एक दिग्गज राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ मौजूद हैं, निशांत वर्मा जी, जो कि इनकी बातें जो होती हैं लगातार सटीक बैठती है। आज हम इनसे खासा बातचीत करने वाले हैं राजनीति के अंदर दरअसल चल क्या रहा है। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है Ds4 News में। सर, कैसे देख रहे हैं, क्या वाकई में बीजेपी के अंदर कला मचना शुरू हो गया है इस चीज को लेकर के?
बीजेपी के अंदर घमासान मचा हुआ है, जलजले आए हुए हैं। वो बात और है कि क्योंकि मीडिया दिखाता नहीं है इसलिए आप लोग देख नहीं पाते हैं। किसी और राज्य में कांग्रेस शासित प्रदेश में होता तो वहाँ शुरू हो जाते, टूट गया, हो गया, चला गया, निकाल दिया। लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी के लिए ऐसा मीडिया नहीं बोलता, इसलिए आपको लगता नहीं है। हकीकत यह है कि उत्तर प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी के अंदर बहुत बड़ी टूट आ चुकी है। कुछ समय पहले स्वामी प्रसाद मौर्य ने, जो कि मंत्री हैं योगी सरकार में, उन्होंने ये कहा था कि नेतृत्व का निर्णय केंद्र लेगा। केंद्र मतलब भारतीय जनता पार्टी का केंद्र नेतृत्व लेगा। ये तब की बात है जब योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश छोड़ करके दिल्ली के दो दिन के दौरे पे गए थे मोदी, नड्डा और शाह से मिलने। लेकिन उसके बाद कुछ दिनों में ऐसी बात निकल के आई कि स्वतंत्र देव सिंह, जो कि भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश प्रभारी हैं, उन्होंने ऐसा कहा कि हम तो योगी जी के नेतृत्व में ही लड़ेंगे। ये ठाकुर फैक्टर है, दोनों ठाकुर हैं, इसलिए ये ऐसी बात कर सकते हैं। लेकिन आज तक, इस समय तक भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने कोई भी आधिकारिक बयान नहीं दिया। और अब केशव प्रसाद मौर्य, जो कि खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, 2017 में प्रमुख दावेदार थे मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश बनने के, क्योंकि वो बहुत बड़े आरएसएस के प्रचारक रहे हैं, आदमी व्यक्ति रहे हैं उत्तर प्रदेश में, वो उस समय ना बनाए गए और योगी आदित्यनाथ जो कि आरएसएस के हैं भी नहीं, उनको मोदी जी के आशीर्वाद से उत्तर प्रदेश पे थोप दिया गया। आज साढ़े चार वर्ष के बाद जो उत्तर प्रदेश की दुर्दशा है, वो वाली नहीं जो फोटो में दिखती है, जो गलत सलत जाहिरातों और एडवर्टाइजमेंट में आपको दिखाए जाते हैं। हकीकत में जो उत्तर प्रदेश की दुर्दशा योगी आदित्यनाथ ने कर दी है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी को जीतने के लिए दो ही मंत्र अपने अपनाने पड़ेंगे। या तो वो मुख्यमंत्री पद के चेहरे का कोई नया सूत्र दिखाए, जैसे केशव प्रसाद मौर्य या कोई और भी, क्योंकि केपी मौर्य जो हैं ये चाहते हैं कि ये जानते भी हैं कि ये इनका आखिरी समय है राजनीतिक पटल पे।
हाँ।
अगर इस बार नहीं बने 2022 में मुख्यमंत्री तो कभी नहीं बन पाएंगे, केंद्र में तो कोई पूछता नहीं है इन्हें। इसलिए हो सकता है कि ये भारत भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो टूट है, जो आपको दिख नहीं रही है, ये सारा का सारा घमासान सवा तीन करोड़ पाई भारतीय जनता पार्टी, सवा तीन करोड़ मत पाई पार्टी 2017 अब एक करोड़ से कम में रह जाए।
लेकिन सर सवाल यहाँ पर फिर से वही अब आना शुरू हो गया है। एक तरफ जो है बहुत सारे कार्यकर्ता जो है ये कह रहे हैं, खुद जो उत्तर प्रदेश के जो अध्यक्ष जी हैं वो स्वतंत्र देव सिंह जी, वो भी ये कह रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ जी कर्मठ हैं, लोगों के साथ जुड़े रहते हैं, सद्भावनाएं जुड़ी हुई हैं, तो ऐसे कर्मठ नेताओं की जरूरत है, तो योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ा जाएगा। उधर योग उधर जो है उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जी से सवाल पूछा जाता है तो वो गोल मोल घुमाते रहते हैं, साफ तरीके से बोलते नहीं है, लेकिन मन में क्या चल रहा है अभी तक साफ नहीं हो पा रहा है। तो ऐसी स्थिति में कैसे देखना चाहेंगे, क्या जनता सोचे?
देखिए मौर्य मौर्य साहब कुछ नहीं बोलेंगे, उन्हें जो भी करना, बड़ा शिस्तबद्ध पार्टी के व्यक्ति हैं, भारतीय जनता पार्टी में बड़ा शिस्तबद्ध काम होता है, जो भी है मुंह पे नहीं बोला जाता, अंदर अंदर हो जाता है। जहां तक बात है कि बहुत कर्मठ हैं योगी आदित्यनाथ, बेरोजगारी, महिलाओं पे प्रताड़ना, पुलिस प्रशासन का तरीका, गांव में नालियां ना बनना, पढ़ाई लिखाई का कोई नतीजा नहीं, कोरोना में हजारों नहीं लाखों लोगों के मुसीबत होना, ये सब बातें जो हैं ये पिछले साढ़े चार वर्षों में किसानों से लेकर के आम इंसान तक ये देख चुका है कि वो कितने कर्मठ हैं। वो बिल्कुल भी नहीं है। योगी आदित्यनाथ बिल्कुल जीरो हैं। अब इसको भारतीय जनता पार्टी या सरकार उत्तर प्रदेश की तो बोलेगी नहीं, वो तो उल्टे सीधे लगा देगी बोर्ड के भैया UP number one. UP number one नीचे से है, ऊपर से नहीं। लेकिन इस बात को जनता भलीभांति समझती है, पिछड़े वर्गों के लिए कुछ नहीं किया, ब्राह्मणों के साथ क्या किया, महिलाएं आज भी प्रताड़ना झेल रही हैं प्रशासन की, प्रशासन खुद प्रताड़ना झेल रहा है भाजपा का, कि जहां पे रोडवेज की हालत देख लीजिए, पानी सप्लाई की हालत देख लीजिए, ये कहते हैं बिजली हम हमेशा बहुत अच्छी पहुंचाते हैं, उसकी कीमत की हालत देख लीजिए। आप उत्तर प्रदेश की दुर्दशा करने के बाद ये नहीं कह सकते कि उत्तर प्रदेश के जो हाल मुख्यमंत्री हैं कर्मठ हैं। वो कर्मठ इस मामले में ज़रूर हैं कि योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश और डुबो दिया, यहाँ से अब बाहर निकालना ज़रूरी है।
लेकिन सर सवाल अब ये उठ गया यहाँ पे कि आपका जो है राजनीतिक गणित क्या कह रहा है कि क्या वाकई में अगर केशव प्रसाद मौर्य जो है अगर पहले दावेदार पर आते हैं चुनाव से पहले, तो क्या बीजेपी बाजी मार ले जाएगी?
इसमें अगर मगर की बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी उस हालत में है, ना खाई उगले और ना कुछ कर पाए। उसका कारण यह है कि अगर सिटिंग मुख्यमंत्री जो होता है, जो चालू मुख्यमंत्री है, चल करंट मुख्यमंत्री, अगर आप उसको हटा देते हैं, किसी और को चेहरा बनाते हैं, तो वो जो इस समय का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है वो वोट नहीं ले पाएगा, वो कट जाएगा पार्टी से। और अगर आप केशव प्रसाद मौर्य को इस बार नहीं बनाते हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि सारा का सारा पिछड़ा वर्ग जो सपा और बसपा और कांग्रेस से वोट करने आया था सत्रह में, वो वापस चला जाएगा अपने अपने घर। तो ये दो तरफ से, इसको इंग्लिश में कैच 69 कहते हैं, वो फंसी हुई पार्टी है। इसका सलूशन ना तो मोदी के पास है ना शाह के पास है। जहां तक बात रही कि हमें इस नज़र से देखना है कि अब भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी, अरे भाई गड्ढे में जाएगी, दोबारा आएगी, पता नहीं क्या करेगी। लेकिन आम उत्तर प्रदेश के निवासी को अब सूबे का सोचना है, किसी पार्टी का नहीं। अगर आप लोग, अगर आप लोग योगी आदित्यनाथ की सरकार से खुश हैं तो उनको वोट दीजिए, कोई मना नहीं करता। लेकिन अगर आप अंदर झांक के ये समझते हैं कि योगी आदित्यनाथ ने कोई काम नहीं किया इस राज्य के लिए, बर्बाद किया, तो फिर आप किसी और को मौका दीजिए। एक विश्लेषक के नाते मैं इसी तरह से कह सकता हूँ।
ठीक है, लेकिन अगर इस इस टॉपिक को जो है अगर हम कला की बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर में, और ठीक उसी मुद्दे का जो है अगर हम गुजरात के सीएम जो रहे जिन्होंने इस्तीफा दिया, विजय रूपाणी जी की अगर हम बातचीत करते हैं, उन्होंने कहा बदलाव जरूरी है, तो क्या इसको हम इधर देख सकते हैं क्या जोड़ करके उत्तर प्रदेश में?
देखिए, विजय रूपाणी जी ने तो इस्तीफा देने के बाद प्रेस को संबोधन करते हुए हिंदी में कहा जो कुछ भी कहा, और ये वो विजय रूपाणी है जिन्हें हिंदी नहीं आती है। पढ़ पढ़ के इसलिए बोल रहे थे ताकि योगी आदित्यनाथ तक ये बात पहुंचे। ये एक तंज था जो गुजरात से फेंका गया और लखनऊ तक पहुंचा कि भाई समय आने पर दूसरों को चांस देना चाहिए। हो सकता है कि विजय रूपाणी को बलि का बकरा सिर्फ इसलिए बनाया गया हो कि किसी तरीके से योगी आदित्यनाथ भी मान जाए कि भारतीय जनता पार्टी में ये प्रोसीजर होता है। लेकिन मुझे योगी आदित्यनाथ का ईगो पता है, ये बिल्कुल मोदी जैसा है, ये मानेंगे नहीं, ये पार्टी खत्म कर लेंगे लेकिन ये मानेंगे नहीं। इसलिए विजय रूपाणी शायद बलि का बकरा तो बन गए, लेकिन कोई काम नहीं आए।
लेकिन ऐसे स्थिति में जो है केशव प्रसाद मौर्य क्या करेंगे ऐसे हालात में? योगी जी मानेंगे नहीं, और अब, अब आप बता रहे हैं कि अगर योगी जी काम करेंगे तो जाहिर सी बात है पब्लिक उनको वोट देगी, क्योंकि समय तो बहुत कम रह गया है। तो अब मुद्दे पे बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले जो कह रहे विकास के लिए लेकर के हम जनता के बीच जाएंगे, और उससे पहले एक थीम भी मतलब लॉन्च करने वाले हैं योगी आदित्यनाथ के पक्ष में कि एक जो है ईमानदार और दमदार को लेकर के जो है बीजेपी एक थीम भी चलाएगी योगी आदित्यनाथ के पक्ष में। तो पलड़ा तो भारी लगता है जो दिख रहा है योगी आदित्यनाथ जी का।
जब डॉक्टर ये कह दे कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता, इन्हें घर ले जाइए और भगवान को याद कीजिए, तो उस समय दवाई, इंजेक्शन, ऑपरेशन कुछ काम नहीं आता।
अब ये आखिरी चार पाँच महीने में थीम चलाएंगे, स्कीम चलाएंगे, तो इससे शायद ये लोग सिर्फ पैसा ही बनाएंगे, क्योंकि हर थीम और हर स्कीम में सरकार जब पैसा खर्च करती है तो राजनीतिक लोगों की जेब में ही जाता है। जहां तक बात है कि भाई अब जनता क्या करेगी वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मेरे हिसाब से जनता अब इन्हें हटाएगी और साइकिल या हाथी को बिठाएगी। ये इसलिए मैं कह सकता हूँ क्योंकि जनता जब परेशान हो जाती है तो वो किसी का साथ नहीं देती, चाहे कितने भी लुभावने वादे आप कर लें। हो सकता है कि जब आप गांव शहर में जाएंगे उत्तर प्रदेश में तो आपको कई लोग ऐसे मिलेंगे जो योगी और मोदी और भाजपा की तारीफ करते हैं मुंह पे, वो इसलिए क्योंकि वो डरते हैं कि भाई कोई बगल में खड़ा व्यक्ति कुछ ऊट पटांग ना बोल दे। लेकिन आप मानिए कि हमारे लोकतंत्र की खासियत है कि जितना भी गुस्सा है वो हाथ और मुंह और लात से नहीं, वो सिर्फ बटन दबा करके निकाला जाता है। और मुझे ये लग रहा है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी और योगी ने उत्तर प्रदेश की दुर्दशा की है, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि साइकिल दोबारा आ जाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों को समझाने के लिए, बताने के लिए। तो ये थे हमारे साथ निशांत वर्मा जी, जो कि एक बड़े राजनीतिक विश्लेषक के तौर पे जाने जाते हैं। तो इसीलिए जो हमने माना और इनसे जानने की कोशिश करी कि क्यों ना इन्हीं से बातचीत कर लिया जाए, और वो बखूबी समझते भी हैं कि इस मायने के बाद दूसरा मायना क्या निकलने वाला है और किस तरीके से जो है राजनीतिक पार्टियाँ इसमें जो है काम करने वाली हैं। तो फिलहाल जो है हमने उत्तर प्रदेश की राजनीति को लेकर बातचीत किया और आने वाले समय में जो है बिल्कुल शीशे की तरह, आईने की तरह साफ हो जाएगा कि किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा और कौन जो है बाजी मारने वाला है। फिलहाल के लिए इतना ही, जुड़ेगा हमारे साथ, देखते रहिए Ds4 News। धन्यवाद।